तो गुरू साम ने ए संबाद वेचे स्पाष्ट सुनेहा सानु देन दी कोशिश कीती है बहुत ही सारल तरीके देनार सानु समझाय है और ए दसन दा साड़े सामने साड़े सामने विचार रखन दा जतन कीत है के मनोखनू ग्यान तो वहीणे वहीणे लोकां दे शुचियत र गावेगीत पुखे मुल्ना करे मसीत मखटू होएके कान पड़ाए फक्र करे और जात गवाए जोगी जोगत ना जाने यंद तो गुरू साब ने जड़ा दखावेदा तर मैं जड़ा पत्रा दी पूजा करन वाड़ा तर मैं जड़ा मनोखनू कुराहे पाउन वाड़ा ओसनू राद करन दी कोशिश कीती है और उनने इस पाश तोरते दसे है कि मनोखनू की करना चाहिए निर्पव निरांकार सच नाम ताका किया सगल जहान सेवक सेवे कर्म चलाओ तिनी रैन पिनी रैन तिना जना मन चाओ सिखी सिख्या गुरवी चार नदरी कर्म लगाए प को मनोखनू उस लेज़े कर्म ने और प्रमात्मा दी जो नदर है उस दी जो मेहर है उस दा जो हुक्म है उस दी जो रजा है उस दे विच रहना चाहिए और मनोखनू दुखा ते सुखा तो शुटकारा पांट दुखा ते दुखा तो शुटकारा पांट ते सुखा दी प लोकां दे पिछे लाग जावे ता शायद शुटका रहा हो साकता है क्योंकि दुख ते सुखता जीवन ना हिस्सा ने उनने मनुख दे नाल नाल चलना है वो मनुख दी होंद दे नाल ही पैदा होगे दुख सुख दोनों कपड़े पैरे जाए मनुख गुरु सामने बड़ा स्पाश्टिक है के दुख दारू सुख रोग पैया के दुख भी ओनगे सुख भी ओनगे गुरु साब गुरुबानी सिक चंतनार जुड़ी हुई विचारता रहा मनुख नू सुखा नू मानन दा तरीका दास दिया है और दुखा दा टाकरा करन दी विदी दास दिया है दुखा नू कि में सेहन करना है और कि में उनानू सुखा विच बदलना मन दी शांती विच बदलना साहज विच बदलना संजम विच बदलना प्रेम विच बदलना ते कि में सुरेंडर करके आत्म समर्पन करके आपने इस्ट दे नाल जुड़ना है आपने मूल दे नाल ज बेदास्ट थी कोसिच कीती है और गुर्मत जेवेत गुरूदी सादना गुरूदी प्राप्ती गुरूदी होंद तो गुरूधा मतलब है घुर्धा मतलब है हने रुदा मतलब है रोशनी के ओ जड़ा हने रेनों दूर करदे ओ जड़ा मन दिया हने रियां गुठानों रोशन करदे जड़ा मनुखनू चेतना देंदे जड़ा मनुखनू अगवाई देंदे जड़ा मनुखनू प्रमातमादी हों दो बारे चानना पांदे जड़ा मनुखली लाइ कर सकता है गुरु साब ने या गुर्बाणी दे बाकी बाणी काराने जमें बाबा फरीद जी ने बहुत सपस्ट तौरते के है के बोली है सच तर्म चूटना बोली है जो गुर्द से वाट मुरीदा जो लिये तो गुरु दी इंपार्टेंस दान से हुया दूजे गुरु ग कि एते चानन होंदयां गुर्बिन को औरंदार हजारा सूरज सेंकडे चंदरमा मनुख दे माननू रोशन नहीं कर सकदे ओ द्रियावी रोशनी दे सकदे है लेकिन अंदर दी रोशनी अंदर दी जोत उदो जाके दी है जदो गुरु दे लड़ लागे दे है जदो आपने आपनू समर्पत कर देने हैं जो दो वसी ए मैसूस करने लग देने हैं कि गुरू ही सानू रोशनी दे सकता है ता गुरू दी पशान थी कोनी चाही दी है और खास्त तौरते आज दे देन वेचता कोई भी पले खानी रहा कि जदो गुरू गोविन सिंग ने गुरू रान साहिबनू शब्द गुरू दे रूप पिछ साड़े सामने रख्या ता निस्ट तौरते साड़े लिको किसी तरह दे तरह दे गुरू आवारी गल मौजूद नहीं रही एक गुरू दे नाड जुड़के एक आकाल पुरुख दे नाड असी जुड़सा के देयां असी जान दे हैं के जदो गुरू नानक देव जीनू सिद्धा ने पुछिया के तेरा गुरू कुर्ण कौण ते उन्ना ने की के है के सब्द गुरू सुर्त तोन चेला गुरू अमर्दास जीने सपाष्ट तोरते हे गलकेंड दी कोशिश कीती के ए एस पाष्ट कीता सानू के पाणी गुरू गुरू है बाणी विच बाणी अमरत सारे इस तो ज्यादा सरल तरीके नाड सानू समझाया नहीं जा साकदा ते जे असी गुरू नू सिर्फ मत्हा ट्रेक के तुर्जा नेया ता निश्य तोरते साधी साधी सामझ ओनीत ओपरी रहे इस विच्छे किसे भी प्विच्छिंदा चैनि झाड शाक्राप आन नेया थो जरी और नाल नाड उत्य डिया और नेश nimmt क करना दो बताल मुंद करना जरूरी है मनुख जे मन नू जित लवे ते जाग नू जित सकता है मनुख नू अपने असले नाड़ों टुटे होन दा ऐसास जो है उसती चेतना जरूरी है और उस अपने मुद्दे नाड अपने मुख जड़ा अपना केंद्र है जिड़ा नीव के लिए से है जित लूशी आए हां उसते नाड जुड़ना जरूरी है ये ताही संबब हो सकता है के जे मनुख नू इस गल विच विश्वास हो जावे के ग्यान दी प्राप्ती बहुत अटाल चीज है और गुरू साहब बहुत ही सिंपल शबदा विच बहुत ही सदारन सिंबल लेके इस गल नू इस महतब नू के गुरू नाड जुड़ना क्यों जरूरी है दस्थन दी कोशिश कर देने एक कुमब बदा जल रहे जल बन कुम ना होए ग्यान का बदा मान रहे गुर्बिन ग्यान ना होए जदों गुरूरी नू अशी त्यान नाड वाचने यां ताहीं गल्ला बहुत ही सपाष्ट रूप बेचे साड़े पदले पेंदियाने ये विद्या बारे भी उस पाष्ट रूप बेचे कैंदी कोशिश कर देने के विद्या उही महान है विद्या उही सार्थक है विद्या उही असल है हकीकत है जिस विद्या दे नाड विचार भी कम करता हुए जोदो एक एंडे ने बहुत ही चोण में शबदाविच के विद्या विचारी तपरुपकारी ता एक कंडीशनिंग है एक शर्त है एक केस के सिमदा उनने सुआल खड़ा किता है कि केडी विद्या परुपकार कर सकती है कीडी विद्या राही मनुखदा कल्यान हो सकता है कि यह एस सम्दू पार्म नी ताह की किया माया जाल केडियां अजी रोज पढ़ देयां के थाल वे चितन वस्तू पईयो सात संतोख विचारो अमरत नाम ठाकर का पईयो जिसका सबसदारो तो जो दो विचार दी गुरू साहवाने ने सपाश्ट रूपावे रूप विचार कर देने तान इस चित तौरते अजी समय देयां के उना दा मनशाए ही है के मनुख विचार के चले मनुख जिंदगी दे सार्थ अर्थलबन दी कोशिश करे और उसनु फिर ग्यान हो सकता है के सब किछ घर में बाहर ना ही बाहर टोले सो परम पलावी और वो बहुत सपाश्ट तौरते होर कहें देने के सोपत वनता जो आप पशानी पागत कबीर जी ने मनुख दे जो बंडियां पहियां हुई है प्रमातमादा नाल खलकत नाल जो संबंद है मनुख नाल जो संबं जाल सारी अक्खां विच जड़ी तोंदशाई है उसनु दूर करन दी कोशिश कीती है के अवल अलो नूर पाया कुदरत दे सब बंदे एक नूर ते सब जागुप जा कौन पले को मंदे सबना मैं सचातनी मानक साब हम अम होल में हयाओ न कहीं ठाए कह के गुरू साब एदसंदी कोशिश कर देने के किसे भी हिर्दे नू साट नहीं मारनी चाहिए जैन्दगी दी हकीकत नू दर सौन्दया होयाँ गुरू साहबान ने ते पागत बानी कारा ने साड़े लई बेशमार इस किसम दे रोशन मीनार खड़े की ते ने जिना तों सी लगातार रोशनी ले साकदे या ते जिन्दगी नू सूझ दे नाड पार साकदे या चिनतामा तों मुक्त हो साकदे या सिट्रेस तों दबावतों किसे किसम दे भी तनावतों बज साकदे या और सैज होके अपने जिन्दगी दे जो मुश्कल तों मुश्कल का आरज न उनानों नबाव सकनेँ गुरु नाढर जोड के मिनोख कर अखती आकथ आदे सामने상 जो हने एराष आया होया है औऊसी प्रिदोत Initiallyे जुटेही संभांद मेश संभांद वेच्छ गुरु अहँआ सब्सक्रार Humaट के अने की तοऺ सकते ही तरह करहा है रहे बाद या। जे असियां दे आत्मक चिंतन दी गल करनी है, जे चंगे समाज दी गल करनी है, चंगे राज दी गल करनी है, चंगे तर्म दी गल करनी है, ता ओस दा जिड़ा साधन है, गुरू है, लेकने दे नाल नाल अकाल पर उख दी मर्जी होते, उस दी टेक होते, उस दी नदर होते, उस दे प्रसाद उते सानू निर परहुना पेगा